तुम मुझे साथ दो, एक आदमी दस आदमियों को लेकर आओ तो मैं दिला दूँगा तुम्हारा पाई पाई बंद कंपनियों में और सोसाइटियों में। क्यों दोस्तों, यही बातें सुनी होंगी आज तक आपने छुटभैये नेताओं के ज़रिए। ऐसे ही एक छुटभैया नेता की सत्य घटना जो कि मेरे साथी के साथ हुई है, मैं बताने जा रहा हूँ। जैसा कि उन छुटभैये नेताओं ने, नेताजी ने मेरे मित्र के ज़रिए कितने पैसे बटोरे और अंत में क्या बात रही, पूरी घटना सुनने के लिए देखिए वीडियो को अंत तक और साथ ही सब्सक्राइब कर लीजिए DK Hindi news YouTube channel, जिसके ज़रिए आपको बताने जा रहे हैं सत्य और वास्तविक घटना। जैसा कि हाल ही गत दिनों में कई सोसाइटियाँ, चिटफंड कंपनियाँ बंद हुई, उन्हीं में के एक कंपनी में मेरे मित्र के लाखों रुपए फंसे हुए थे। अब जैसा कि मित्र की बेटी जवान हो रही है और वह रिश्ता ढूंढ रहे हैं, तो उन्होंने सोचा क्यों ना इन लाखों रुपए मिल जाए तो कैसा रहेगा। ऐसे में ही उनकी एक बार एक यूट्यूब चैनल के ज़रिए बात हुई एक छुटभैये नेता से, जो हामी भरते थे कि मैंने बड़े बड़े नेताओं के सिंहासन हिला दिए और जेल मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, चिटफंड कंपनी के मालिक की गोली भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। मैंने उनको क्या है, सबको छठी का दूध याद दिला रखा है। मेरे साथ जुड़ने वालों का पाई पाई मैं जल्द से जल्द दिला दूँगा। अब बात आती है कि मेरे मित्र अपने बॉन्ड और कागजों को लेकर उनके पास पहुँचे तो उन्होंने एक नई शर्त रखी। उन्होंने कहा कि भाई आपको इनके साथ कम से कम दो हज़ार रुपए देने होंगे और कम से कम दस व्यक्तियों का और कागज़ और पैसा भी आपको दिलाना होगा। साथ ही हम फला तारीख को फला राज्य में धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, उसमें भी उपस्थित होना होगा। अब जैसा कि मरता क्या ना करता। जी हाँ दोस्तों, मरता क्या ना करता तो मेरे मित्र विशेष ने सारी व्यवस्थाएँ की, दस लोगों से भी दो दो हज़ार रुपए दिलाए और डॉक्यूमेंट्स भी दिए। अब बात आती है धरना प्रदर्शन की। जैसा कि तय डेट पर वो रेल के ज़रिए पहुँचे धरना स्थल पर, तो उन्होंने क्या देखा कि छुटभैये नेताजी ने पांडाल लगाया हुआ था पहले से ही माइक और कुछ लोगों को भी बुलाया हुआ था और मीटिंग यानी धरना प्रदर्शन का स्थान रखा एक सरकारी पार्क को। जी हाँ दोस्तों, अब मैं बताने जा रहा हूं उन छुटभैया नेता ने क्या किया। जैसा कि आनन फानन में इंकलाब जिंदाबाद के नारे लगे और चूंकि कॉलोनी वासी भी बड़े अचरज में थे कि ये किस बात के नारे लग रहे हैं और क्या हो रहा है, तो उन्होंने वहां के पुलिस प्रशासन को खबर दी। पुलिस प्रशासन भी सदमे में आ गया और उन्होंने सोचा यह तो कोई बड़ी दुर्घटना हो सकती है, तो उन्होंने उन नारेबाजों को क्या है कुछ समय के लिए शांति भंग के आरोप में जेल में डाल दिया। अब पता पड़ा कि वास्तविक स्थिति क्या थी, तो बताया गया कि भाई हमारा जमा पैसा इन कंपनियों में डूबा है, इसके लिए हम आए थे ज्ञापन देने के लिए। तो छुटभैये नेताजी ने वहां मामला सुलटा लिया और सबको जेल से छोड़ दिया गया। अब बात आती है पैसा दिलाने की। जी हाँ, दो दिन गुजरे, चार दिन गुजरे, तो जब हमने मांगा उनसे, मेरे मित्र विशेष ने मांगा प्रूफ कि आपने कहा था मैं डॉक्यूमेंट्स फला मंत्री को दूंगा और आपकी जल्द से जल्द कार्रवाई हो जाएगी पैसा दिलाने में, तो वे हक्के बक्के रह गए। अब वो सोचने लगे इनको क्या जवाब दिया जाए। तो उन्होंने कहा भाई अभी बात बात नहीं बनी है, अभी दोबारा नेताजी को क्या है ज्यादा भीड़ के साथ ज्ञापन देना होगा, आपको पुनः से दो दो हजार रुपए इकट्ठा करके फला राज्य में धरना प्रदर्शन के लिए सरकार के जरिए मिली परमिशन पर जाना होगा। अब जैसा कि मेरे दोस्त ने सोचा चलो दो हजार और सही, लाखों रुपए तो मिल जाएंगे। अब चूंकि मेरे दोस्त विशेष पहले ही ठगाए जा चुके थे दो हजार रुपए, तो उन्होंने सोचा जब लाखों भी लग गए, दो हजार भी लग गए और सही दो हजार रुपए तो उन्होंने दिए और फिर धरना प्रदर्शन वही रंगमंच सजाया गया। गिने चुने यूट्यूबर आए, गिने चुने ही लोग आए और भारत माता की जय बोली गई और कार्यक्रम रंगमंच पे चालू हुआ, जिससे कि उन छुटभैया नेताओं की अखबार में भी कुछ फोटो आ सके। अब बात आती है कि फिर दिन पर दिन गुजर गए, लेना देना कुछ नहीं। इस तरह से 2021 से 2024 आ गया, लेकिन उन छुटभैया नेता ना तो पैसा दिला पाए हैं, ना ही मेरे दोस्त से पैसा लेना बंद किया है, क्योंकि मेरे दोस्त अभी सोच रहे हैं जब लाखों डूब गए तो हजारों भी सही, लेकिन आज तक वो पैसा नहीं दिला पाए। अगर आपके साथ भी ये घटना हुई है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और उन छुटभैया नेताओं की पोल उजागर करें। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम। सब्सक्राइब कर ले DK Hindi news YouTube channel.